नमस्कार। संभवामि युगे युगे की इस यात्रा में आप सबका स्वागत करती हूँ। वो प्रभु जो स्वयं अवतार लेकर संभव करते हैं कि वो इस धरती पर रह सकें और धरती के कष्टों को दूर कर सकें। चौदहवीं कड़ी है आज श्री हरि के दशावतार की इस काव्यात्मक प्रस्तुति की, और इसमें हम पढ़ रहे हैं उनके आठवें अवतार, कृष्णावतार की गाथा। और कृष्णावतार का आज हम पढ़ेंगे पांचवां भाग। पिछली बार हमने अंत किया था द्रौपदी के चीर हरण पर। सबसे घृणित कृत्य उस काल का, और न केवल द्वापर का, अपितु मानव जीवन के इतिहास को उठाकर देखा जाए तो शायद इससे बुरा कभी किसी नारी के साथ नहीं हुआ। दुशासन उसका चीर हरण कर रहा था, दुर्योधन कुदृष्टि से उसे देख रहा था। सभी सभासद, घर के बड़े बूढ़े, स्वयं भीष्म पितामह, विदुर, धृतराष्ट्र चुपचाप देख रहे थे। अगर किसी ने आवाज उठाई तो वो केवल एक भीम थे। शायद इसीलिए माना जाता है कि द्रौपदी को सबसे अधिक प्रेम भीम से ही था। जुआ खेला जा रहा था जो केवल खेल या स्पर्धा नहीं था, जो एक षड्यंत्र था पांडवों से उनका सर्वस्व छीन लेने का, द्रौपदी से उनके उस मजाक का प्रतिशोध लेने का जो उन्होंने इंद्रप्रस्थ में दुर्योधन के साथ किया था। अब स्थिति यह है कि सर्वस्व त्याग कर, श्रीहीन होकर, तपसी बाना बनाकर कुंती द्रौपदी के साथ पांडव पांचों काम्यक वन की ओर चल दिए हैं। तेरह वर्ष का वनवास है, जिसमें एक वर्ष उन्हें अज्ञातवास में रहना होगा। तो चलिए प्रारंभ करते हैं उससे आगे की कथा। कौरव कुल का अन्याय देख तब पांडव सखा विपिन आए। सहना होगा यह नियतिमान जब तक न शक्ति संचय पाए। अपने मित्र पांडवों पर कौरव कुल का यह अन्याय जब देखा कृष्ण ने, तो वो तुरंत उनके पास विपिन में, वन में मिलने के लिए आए। पांडवों की शक्ति बनकर आए, उन्हें ये संदेश देने के लिए कि विधि के इस विधान को बदलना होगा, लेकिन तब तक शांत रहना होगा जब तक उतनी शक्ति संचय न हो जाए कि कौरवों को युद्ध में परास्त किया जा सके।
बल शक्ति शौर्य की वृद्धि करो, यह समय शक्ति अर्जन का है। शुभ करो, अलौकिक वर पाओ, भवितव्य काल सृजन का है। अभिमन्यु सुभद्रा को लेकर श्री कृष्ण द्वारका ओर बढ़े, पांडव प्रसन्न मन से तत्पर बल शौर्य साधना और अड़े। अर्जुन ने घोर साधना कर पशुपति शिव से वर प्राप्त किया। सहस्राश्व रथ भेज इंद्र ने सुत को अपने साथ लिया। इंद्र ने भी जब यह सब देखा तो अपने पुत्र के लिए सहस्राश्व रथ यानी एक हजार घोड़ों वाला रथ भेजा और उन्हें अपने पास बुला लिया। बाकी पांडव मां कुंती संग सब तीर्थ भ्रमण पूजन करके गंधमादन पर्वत जा पहुंचे, नैमिष में स्नान ध्यान करके। द्रौपदी अक्ष एक स्वर्ण कमल एक पवन वेग से आया था। फिर भीमसेन से कर आग्रह एक और पुष्प मंगवाया था। तो ये गंधमादन पर्वत पर जब पहुंच गए तो वहां की एक घटना है जब भीम का सामना हनुमान जी से होता है, उसी का वर्णन अब आने वाला है। तो द्रौपदी की आंखों के सामने एक स्वर्ण कमल बड़े वेग से हवा से उड़ता हुआ आया। तो द्रौपदी ने जब उसे देखा तो भीमसेन से उन्होंने आग्रह कर एक और वैसे ही कमल की मांग की। होकर प्रसन्न मन भीम चले, पर मार्ग में बंदर सोता था। फटकार डांट कर थमे भीम, बंदर पर असर न होता था। ये बंदर कोई और नहीं, स्वयं हनुमान जी थे जो परीक्षा लेने आए थे भीम की। अति कुपित भीम की वाणी सुन बोला अशक्त बूढ़ा बंदर, तुम पूंछ हटाकर निकल जाओ, क्यों समय व्यर्थ करते रुक कर। निज भुजबल पर अति गर्वित हो, अब बढ़े भीम वानर की ओर, पर तिल भर पूंछ न डिगा सके, था व्यर्थ सहस्र हस्ति समजोर। कहते हैं ना, भीम के अंदर हजार हाथियों का बल था, लेकिन उस एक वानर की पूंछ को वो तिल भर भी डिगा नहीं सके। कहां चला गया वो हजार हाथियों वाला बल? समझ गए थे इसी से भीम की ये साधारण वानर नहीं है। करबद्ध विनम्र प्रणाम किया, हे देव क्षमा का करें दान, मैं लघु मानव बुद्धि सीमित, शंका मेरी हो समाधान।
मैं पवन पुत्र हनुमान और निश्चय ही हो तुम अनुज भीम। भीम भी पवन पुत्र थे और हनुमान भी पवन पुत्र, इसीलिए उन्होंने भीम को कहा है अनुज। मैं पवन पुत्र हनुमान और निश्चय ही हो तुम अनुज भीम। विकराल युद्ध आगामी है, पाओगे मुझे ध्वजा आसीन। तो हनुमान जी ने उन्हें पहले से ही आगाह कर दिया है इस बात के लिए कि विकराल युद्ध आने वाला है, लेकिन अनुज तुम मुझे सदा अपनी ध्वजा के नीचे पाओगे। इसीलिए आप देखेंगे कि अर्जुन के रथ पर जो ध्वजा है उस पर हनुमान जी स्वयं विराजमान रहते हैं हमेशा। कर अग्रज को नमन चल दिए, लाने काम्यक स्वर्ण कमल। किया पराजित धन कुबेर को, पाया सरवर कदली दल। और फिर अपने अग्रज हनुमान जी को नमन करके भीम चल दिए स्वर्ण कमल लाने के लिए, धन कुबेर को पराजित किया और द्रौपदी को प्रसन्न। पांच वर्ष रह इंद्रपुरी में पूर्ण काम अर्जुन आए। माता बंधु सहित सब हर्षे, अनुभव सुने क्षेम पाए। अब अर्जुन को तो इंद्र अपने साथ ले गए थे और पांच वर्ष वहां रहकर अर्जुन लौट आए हैं। बहुत कुछ सीख कर आए हैं, बहुत सी शक्ति अर्जित करके आए हैं, बहुत से अस्त्र शस्त्रों का ज्ञान लेकर आए हैं और अपने युद्ध कौशल को और मजबूत करके आए हैं। दुर्योधन था विकल, पांडवों की कुछ खबर न पाई थी। मन ही मन उस धृष्ट बुद्धि ने कुछ योजना बनाई थी। अब दुर्योधन तो यही चाहता था कि किसी तरह से उनका ये वनवास, उनका अज्ञातवास असफल हो जाए। वो अपनी तरफ कुछ न कुछ योजनाएं बनाता ही रहता था। गंधर्व राज अप्सरा संग विहरण करते थे गिरि कानन में, सिद्ध हस्त थे युद्ध कला में, अस्त्र शस्त्र संचालन में। अब उधर चित्रसेन गंधर्वराज अप्सराओं संग वन में विहरण करते थे, वो भी युद्ध कला में सिद्धहस्त थे। विघ्न पड़ गया, चित्रसेन ने क्रोधित हो भ्रू तान लिया, कर संग्राम भयंकर उसने दुर्योधन को बांध लिया। अब दुर्योधन तो काम्यक वन आया था पांडवों को खोजने के लिए, लेकिन यहां पर उसका सामना हो गया गंधर्वराज चित्रसेन से। उन दोनों के बीच संग्राम हो गया और वो बांध कर दुर्योधन को ले गए। कौरव कर्ण दुशासन संग फिर लौट चले हस्तिनापुर। दुर्योधन बंदी था, मद अभिमान हो गया था सब चूर।
घटना सुनकर धर्मराज ने भेजा भीम और अर्जुन को, अस्त्र शस्त्र लेकर के जाओ, मुक्त करो दुर्योधन को। इतना बुरा किया दुर्योधन ने उनके साथ, लेकिन फिर भी जब धर्मराज ने, युधिष्ठिर ने ये सुना तो उन्होंने भीम और अर्जुन को अस्त्र शस्त्र लेकर के दुर्योधन को मुक्त करने के लिए भेजा। वो अब भी अपने छोटे भाई को मुक्त कराना चाहते थे, अपने बड़े भाई होने का कर्तव्य पूरा करना चाहते थे, धर्मराज जो थे। किंतु दुर्योधन पर कोई असर नहीं पड़ता था। मुक्त हुआ पर घोर अपमान बोध सहित वो घर आया। मतलब पांडवों ने छुड़ाया, लेकिन फिर भी वो कृतज्ञ नहीं था, बल्कि इसे अपना अपमान समझ रहा था कि उसे पांडवों ने छुड़ाया। इसी बीच आखेट हेतु जयद्रथ काम्यक वन आया। द्रौपदी अकेली थी नितांत, आसुरी वृत्त जागी तक्षण, पांचाली को रथ पर खींचा, सोचा न विकट परिणाम मरण। कौरवों की इकलौती बहन दुश्शला का पति था जयद्रथ। तो वह आखेट के लिए काम्यक वन आया और वहां उसने द्रौपदी को अकेले देखा। बस उसने इस मौके का फायदा उठाना चाहा, लेकिन इसका परिणाम नहीं सोचा उसने। पांडव जब लौटे आश्रम, द्रौपदी नहीं थी यथास्थान, दौड़े तत्काल देख करके फिर रथ के पहियों के निशान। समझ गए पांडव, द्रौपदी नहीं है, किसी ने अपहरण कर लिया है उनका, रथ के पहिए दिखाई दे गए। जयद्रथ ने रौद्र रूप देखा जब कुपित पांडवों का पीछे, रथ से उतार पांचाली को भागने लगा उतर नीचे। तो पांडवों ने उसका पीछा करते करते पकड़ ही लिया था उसे, और जब जयद्रथ ने उनका वो रौद्र रूप देखा तो डर गया। रथ से पांचाली को उतारा और स्वयं भी उतर के भागने लगा उनसे बचने के लिए। पर बच न सका वह खल कामी, अर्जुन के प्रबल पराक्रम से। धरकेश भीम ने जकड़ लिया, रथ के उतार फेंका नीचे। फिर गिरा मुकुट पद से रौंदा, रो रो कर क्षमा मांगता था। भीम ने उसके मुकुट को पैरों से रौंद डाला, उसको बालों से पकड़कर जकड़ लिया और रथ से उतार के नीचे फेंक दिया। रो रो कर क्षमा मांग रहा था जयद्रथ। करबद्ध प्रार्थना करता था, कौरव कुल का जामाता था, जमाई था कौरव कुल का।
सैंधव प्रदेश का राजा था, भगिनीपति था दुर्योधन का। कर क्षमा धर्मराज पाए सौभाग्य दुश्शला रक्षण का। अब यहाँ एक बार फिर धर्मराज के भीतर क्षमा जाग उठी, क्योंकि वो बहन का पति था, कुरुवंश का जामाता था। तो केवल दुश्शला के सौभाग्य की रक्षा के लिए युधिष्ठिर ने क्षमा कर दिया जयद्रथ को। फिर कथा आगे चली कुछ ऐसे। एक दिवस वन भ्रमण कर रहे पांडव थक कर चूर हुए। सूर्य देव का ताप विपट। एक दिवस वन भ्रमण कर रहे पांडव थक अति चूर हुए। सूर्य देव का ताप विकट था, प्यास विकल थी, सूर्य देव अति क्रूर हुए। सूर्यदेव बहुत ही क्रुद्ध थे शायद, लेकिन पांडव चलते जा रहे थे, बहुत प्यास लगी थी। जल पीने सहदेव गए, देखा रमणीक सरोवर को, ज्यों ही सर के निकट गए, ध्वनि आई, प्रश्नों के उत्तर दो। तो सबसे पहले सहदेव चले पानी पीने के लिए सरोवर की ओर। सबसे छोटे थे, लेकिन जैसे ही वो सरोवर के पास पहुँचे, एक आवाज़ आई वहाँ से। और वो ध्वनि कह रही थी कि पहले प्रश्नों के उत्तर दो, तभी तुम इस सरोवर का जल पी सकते हो। घोर प्यास थी, जल सम्मुख था, अंजलि भर जल पान किया, प्रश्नों को अनसुना किया, पर पीते ही निज प्राण दिया। सहदेव ने अनसुनी कर दी थी वो बात, प्रश्नों के उत्तर वाली, और प्यास इतनी विकट थी कि बस पहुँचते ही पहले पानी पी लिया, और जैसे ही उन्होंने उस सरोवर का जल पिया, वहीं तत्क्षण उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए। क्रम से फिर अर्जुन भीम नकुल ने भी निज प्राणों को त्यागा। वापस न लौटने पर अनुजों के मन धर्मराज संशय जागा। तो सहदेव के बाद फिर नकुल, भीम, अर्जुन ये तीनों गए, इन्हें भी प्यास लगी थी, इनके साथ भी वही हुआ, इन्होंने भी अपने प्राण त्यागे। लेकिन जब अनुज लौटे नहीं तो धर्मराज युधिष्ठिर के मन में कुछ आशंका हुई। वो सरोवर तट पर पहुँचे। तट पर पहुँच सरोवर के अनुजों को पाया संज्ञाहीन। ध्वनि उभरी, आकाश गिरासी, पुनः कहे सब प्रश्न विलीन। तब युधिष्ठिर पहुँच गए सरोवर पे और वहाँ पहुँचते ही उन्होंने देखा कि उनके चारों भाई संज्ञाहीन निर्जीव पड़े हुए हैं। तभी फिर से वो ध्वनि उभरी, वो आकाशवाणी हुई, फिर से उस विलीन शब्द ने उनसे वही बात कही कि प्रश्नों का उत्तर देना होगा।
अनुजों की चिंता सजग चित्त हो सुने प्रश्न धैर्यवान। समाधान किया सब प्रश्नों का, पांडव हो उठे प्राणवान। तो युधिष्ठिर ने फिर सब प्रश्नों को धैर्य से सुना और सभी प्रश्नों का उत्तर हल प्रस्तुत किया। और जब उन्होंने ऐसा किया तो सभी उनके अनुज फिर से जीवित हो उठे। ये जो प्रश्न युधिष्ठिर से पूछे गए थे, आप जानते ही नहीं क्या कहते हैं? इन्हें यक्ष प्रश्न कहा जाता है। और आमतौर पर ऐसे प्रश्नों को जिनका कि कोई समाधान, कोई हल नहीं होता, उन्हें यक्ष प्रश्न कह दिया जाता है। तो यहाँ पर आप अवश्य जानना चाहते होंगे कि युधिष्ठिर से क्या प्रश्न पूछे गए और उन्होंने उनके क्या उत्तर दिए। तो सबसे पहले यक्ष ने युधिष्ठिर से पूछा था कि पृथ्वी से बढ़कर क्या है, जिसका उत्तर उन्होंने दिया था कि माँ पृथ्वी से भी बढ़कर है। फिर था कि आकाश से ऊँचा कौन है, तो उनका उत्तर था कि पिता का कद आकाश से भी ऊँचा होता है। तीसरा प्रश्न था कि वायु से तेज क्या चलता है, और उत्तर था युधिष्ठिर का, वायु से तेज चलता है हमारा मन। फिर एक प्रश्न था कि तिनकों से भी अधिक संख्या किस चीज की है, तो वो मनुष्य के जीवन में आने वाली चिंताओं की संख्या। फिर एक प्रश्न पूछा था उन्होंने कि खुली आँख कौन सोता है, तो खुली आँख मछलियाँ सोती हैं। तो इस प्रकार यक्ष ने सौ प्रश्न पूछे थे युधिष्ठिर से और युधिष्ठिर ने उन सभी सौ प्रश्नों का उत्तर सही दिया था और अपने भाइयों को पुनर्जीवित किया था। एक और अंतिम प्रश्न जो यक्ष ने युधिष्ठिर से पूछा था वो था कि सबसे बड़ा आश्चर्य क्या हो सकता है इस संसार में। तो युधिष्ठिर का इस पे उत्तर था कि कि हर रोज लोग यम के घर में जाते हैं, अर्थात हर रोज लोग मरते हैं, लेकिन फिर भी जो लोग पीछे रह जाते हैं वो अनंत काल तक यहाँ रहने की प्रार्थना करते हैं। जानते हैं कि सत्य क्या है, जानते हैं कि मृत्यु पल पल हो रही है, लेकिन फिर भी अमरत्व की, अनंत काल तक जीवन की प्रार्थना करते हैं। इससे बड़ा आश्चर्य क्या हो सकता है भला। तो आगे चलते हैं। द्वादश वर्ष वनवास अवधि, द्वादश वर्ष वनवास अवधि पांडवों की अब बीत चली। तेरहवां वर्ष सम्मुख था, अज्ञातवास की बात चली। तो इस तरह बारह वर्ष पांडवों ने वन में बिता दिए और अब अज्ञातवास का समय आ पहुँचा था। तो अब वेश बदलकर पांडवों ने मत्स्यराज प्रस्थान किया। राजा विराट थे नृपति वहाँ, दरबार पहुँच सम्मान दिया।
तो अज्ञातवास प्रारंभ हो गया है, पांडवों को छुप कर रहना है, इसलिए उन्होंने वेश बदला और मत्स्यराज के यहाँ चल दिए। राजा विराट वहाँ के राजा थे। सबके छद्म नाम बोले, सबके छद्म नाम बोले, मैं कंक बड़ा चौसर प्रवीण। युधिष्ठिर कंक नाम उन्होंने रखा, चौसर प्रवीण। यह वल्लभ पाक शास्त्री है, भीम का नाम वल्लभ हुआ। Brihannala नृत्य संगीत सुवीण, और अर्जुन बन गए Brihannala. Brihannala नृत्य संगीत निपुण स्त्री के रूप में अर्जुन को रहना पड़ा अज्ञातवास में। राजा विराट ने हो प्रसन्न सबको मनचाहा कार्य दिया। पांडव जा निज निज कार्यों में रत हुए, अज्ञातवास किया। नकुल सहदेव के हाथों से पशुओं की सेवा होती थी। द्रौपदी सैरंध्री दासी बन रानी के केश संजोती थी। विराट रानी सुदेष्णा का भाई कीचक सेनापति था, भारी बल का वह स्वामी था, खल कामी लंपट प्रकृति था। तो कष्टों ने, समस्याओं ने यहाँ भी उनका साथ नहीं छोड़ा। बड़े अच्छे तरीके से वो अपना अज्ञातवास बिता रहे थे, अलग-अलग कर्म करते हुए। लेकिन राजा विराट की पत्नी रानी सुदेष्णा का भाई कीचक, जो सेनापति था, बहुत बलशाली था, लेकिन बहुत ही दुष्ट था, कामी प्रवृत्ति का था। बस कुदृष्टि उसकी द्रौपदी पर पड़ गई। डाली कुदृष्टि द्रौपदी पर, छल से समीप आ बुलवाया। पर भीम आ गए चुपके से, कीचक को यमपुर पहुंचाया। अब द्रौपदी की जगह साड़ी पहन के भीम बैठ गए और कीचक को वहीं मृत्युलोक पहुँचा दिया। कीचक अवसान सुना जब तो प्रतिवेशी नृप थे हर्षमग्न। जो भी उनके विरोधी राजा थे बहुत ही खुश हो गए और मत्स्यराज पर धावा बोलने का एक अच्छा अवसर उन्हें प्राप्त हो गया। तो मत्स्यराज समृद्धि हरण हित सन्नद्ध सुशर्मा दुर्योधन। तो दुर्योधन सुशर्मा सब मिलके तैयार हो गए मत्स्यराज पर आक्रमण के लिए। कौरव सेना ने चहुदिशि से मत्स्यराज को घेर लिया। भीषण संग्राम हुआ ऐसा, अरि को विराट ने ढेर किया। भीषण युद्ध हुआ दोनों सेनाओं के बीच और विराट ने शत्रुओं को ढेर कर दिया।
रथ से विराट को खींचा जब, यह देख भीम उन्मत्त हुए, पटका भूपर सुशर्मा को पदाघात से पस्त हुए। अब सुशर्मा ने जब विराट को रथ से खींचा तो भीम ये देखकर तुरंत उन्मत्त हो गए, क्रोधित हो गए। वो तो विराट की सेवा में थे। तुरंत सुशर्मा को भूमि पर पटक दिया और पैरों से आघात करके उसे रौंदने लगे। सैनिक त्रिगर्त भागे सरपट, दुर्योधन ने गोधन चुरा लिया। गोपों से यह सूचना मिली, उत्तर कुमार मन हिला दिया। अब यहाँ पे सैनिक तो भाग चले और दुर्योधन ने विराट की गौओं को चुरा लिया। चोरों की तरह कौरवों को मारूँगा, मेरा निश्चय है, पर योग्य सारथी नहीं कोई, इससे ही मन में संशय है। तो उनका पुत्र उत्तर ये देखकर बहुत क्रोधित हो गया। चोरों जैसी हरकत करने वाले उन कौरवों को मारने का निश्चय वो मन ही मन कर रहा था, लेकिन उसके पास कोई योग्य सारथी नहीं था। केवल इसी का उसके मन में थोड़ा संशय था, इसीलिए वो अपने कदम आगे नहीं बढ़ा रहा था। सुन उत्तर का उद्गार, द्रौपदी बोली, यह विषय नहीं है चिंता का। अब उत्तर का जो उद्गार उसके मन के भाव जब द्रौपदी ने सुने तो बोली, ये तो कोई चिंता की बात है ही नहीं। नृत्याचार्य आज Brihannala पहले सारथी था अर्जुन का। द्रौपदी ने तुरंत उत्तर को समाधान प्रस्तुत किया, कहा कि Brihannala जो आज नृत्याचार्य हैं, पहले अर्जुन के सारथी थे, इसलिए योग्य सारथी की समस्या आपकी हल हो गई। अर्जुन से उत्तर ने आग्रह कर डाला सारथी बनने का। सहमति दी अर्जुन ने सहर्ष, अवसर था कौरव मर्दन का। अर्जुन बन गए उत्तर के सारथी और एक अवसर मिला फिर उन्हें कौरवों से प्रतिशोध का। उत्तर रथ पर आरूढ़ हुआ, सारथी बने पार्थ उसके। जैसे ही शत्रु सैन्य देखा, भागा उत्तर भय खा करके। तो उत्तर हिम्मत करके चल तो दिया था, कौरवों की सेना की संख्या, उनकी शक्ति देखकर वो भय खा के वापस लौटने लगा। तो अर्जुन ने उसे समझाया। अर्जुन बोले, तुम क्षत्रिय हो, मृत्यु से इतना भय क्यों है? बैठाया पुनः खींच रथ पे, उत्तर को करना निर्भय है। तो अर्जुन ने उत्तर को निर्भय किया, अपना सहारा उसे दिया, उसके सारथी बने, डरे हुए उत्तर को फिर से रथ पर खींचकर बिठा दिया।
अब अपने हाथ में ले लिया था निर्णय अर्जुन ने। बोले, लाओ गांडीव मेरा उत्तर शालमली वृक्ष पर यहीं पास में। अर्जुन हूँ, युद्ध करूँगा मैं, हम पांडव हैं अज्ञातवास में। तो अपना सत्य जो था वो भी उस पर उन्होंने जाहिर कर दिया। तो स्वयं अर्जुन के हाथ में गांडीव था और उत्तर उनके सारथी के स्थान पर। उत्तर ने ले आसन सारथी का, अर्जुन के कर गांडीव धरा, कौरव सेना को चीर घुसे, कृप कर्ण द्रोण को दिया हरा। तो अर्जुन का धनुष गांडीव कहलाता है। वो अपना गांडीव संभाल के रथ पर सवार थे, कौरव सेना को चीरते हुए घुस गए। कृपाचार्य, कर्ण, द्रोणाचार्य सबको उन्होंने हरा दिया। वापस लाए सब गोधन को। पांडव पाए सम्मान अपार। अर्जुन की कीर्ति गूंजी घर घर, विराट सभा में हर्षोच्चार। तो सब गोधन जो भी कौरवों ने चुराया था उसे अर्जुन वापस लेकर आए उनसे, और मत्स्य देश में घर घर अर्जुन की कीर्ति गूंज उठी। सार्वजनिक रूप से मिली कीर्ति, पांडव भी अति उपकृत थे। परिणय उत्तरा अभिमन्यु का करने को सभी तत्परित थे। तो अब पांडव तो सबके सामने आ गए थे, अज्ञातवास की अवधि पूरी हो चुकी थी। पांडव भी कृतज्ञ थे विराट के प्रति और विराट भी प्रसन्न थे कि उनकी वजह से विजयश्री उनके हाथ लगी थी। तो बस संबंधी बन गए वो आपस में। उत्तरा और अभिमन्यु का विवाह कर दिया गया। उत्तरा रानी सुदेशना और विराट की पुत्री थी और अभिमन्यु अर्जुन और सुभद्रा के पुत्र। अज्ञातवास की अवधि गई, पांडव के शुभ चिंतक आए। तो अज्ञातवास समाप्त हो गया और पांडवों के जो भी शुभ चिंतक थे, संबंधी थे, उनका कुशल क्षेम पूछने आए। श्री कृष्ण सात्यकी कुंती भोज, धृष्टद्युम्न शिखंडी न रुक पाए। अब समय था कि पांडवों को उनका राज्य वापस दे दिया जाता, लेकिन नियति को यह स्वीकार नहीं था। एक बार फिर पांडवों को वंचित रखा गया उनके अधिकार से। पांडवों ने लौटकर उनसे अधिक कुछ नहीं मांगा था, केवल पाँच गाँव मांगे थे, जिन्हें देने से दुर्योधन ने साफ इनकार कर दिया था। तो महाभारत होना तो तय था।
आज इसी बिंदु पर हम यहाँ विश्राम लेते हैं। अज्ञातवास समाप्त हो गया है और अब बढ़ रही है कहानी महाभारत के युद्ध की ओर। लेकिन इससे आगे की युद्ध की गाथा हम सुनेंगे अगली कड़ी में। जानेंगे वो सब घटनाक्रम जो धीरे धीरे एक विनाशकारी युद्ध में बदल गए। प्रतीक्षा कीजिएगा, बने रहिए इस यात्रा में मेरे साथ अंत तक। शीघ्र लौटूँगी। जय श्री कृष्ण, जय श्री हरि, जय भारत।